नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस लेक्चर में हम चर्चा करेंगे defence cyber agency के बारे में। भारत सरकार ने कल ये घोषणा करी कि देश में एक स्पेशलाइज्ड Defence Cyber Agency की स्थापना करी जाएगी जो रक्षा मंत्रालय के अधीन काम करने वाली है। वैसे तो इस एजेंसी की चर्चा पिछले कई सालों से चल रही है, लेकिन कल लोकसभा में एक लिखित सवाल के जवाब में रक्षा मंत्रालय ने ऑफिशियली ये जवाब दिया कि साइबर वॉरफेयर के लिए इस एजेंसी को अब स्थापित कर दिया गया है और ये पूरी तरह से फंक्शनल है। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं और इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर प्राप्त हो जाएगा। देखिए, साइबर थ्रेट या फिर कंप्यूटर्स के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से जो हमले होते हैं वो काफी समय से भारत और दुनिया के दूसरे देशों को परेशान कर रहे हैं। भारत ने इनसे निपटने के लिए एक cyber emergency response team CERT, जिसको कई बार सर्ट इंडिया, सर्ट इन भी कहा जाता है, इसका गठन किया था। लेकिन अब समय आ गया है कि तीनों ही डिफेंस की services, army, navy, air force, अपनी स्पेशलाइज्ड टीम्स को गठित करें। भारत सरकार ने यह भी कल घोषणा करी कि नेशनल Cyber Security strategy को बनाया जा रहा है और कुछ ही समय में इसको अप्रूव कर दिया जाएगा। फिलहाल साइबर खतरों से निपटने के लिए कई तरह के साइबर ऑडिट होते हैं जो आर्म्ड फोर्सेस के द्वारा किए जाते हैं अपने नेटवर्क्स पर, फिजिकली चेकिंग होती है और कई पॉलिसी गाइडलाइंस का पालन किया जाता है। लेकिन एक नेशनल Cyber Security strategy की कमी महसूस करी जा रही थी और अब सरकार ने कहा है कि हम इस पर काम कर रहे हैं, कुछ ही दिनों में ये लागू हो जाएगी। साइबर हमले पूरी दुनिया के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है और भारत में भी इन Cyber Security वारदातों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। 2021 के शुरुआती छह महीनों में ही देश में 6 लाख से भी ज्यादा साइबर अटैक्स हो चुके हैं। 6 lakh cyber attacks, just imagine कीजिए कि प्रतिदिन कितने साइबर अटैक होते हैं। इनमें से 12,000 गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर थे और ये काफी क्रिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस या उसके अधीन आने वाले कई सारे स्पेशलाइज्ड एजेंसीज और आर्म्ड फोर्सेस के डिपार्टमेंट्स। तो इन सभी पर भी हमले की कोशिश करी गई। ये हमले किन देशों से हुए हैं? तो दुनिया के कई देश हैं जहां से ये हमले हो रहे हैं। इसमें African countries, European countries, Asian देश सभी शामिल हैं। ऐसा नहीं कि केवल चाइना या पाकिस्तान से साइबर हमले हो रहे हैं। लेकिन लोकसभा में दिए एक रिटन क्वेश्चन के जवाब में हमारे minister of state for electronics and IT Rajeev Chandrasekhar ji ने ये बात कही थी कि ये जो साइबर अटैक्स हैं ये लोकेशन अपनी बदलते रहते हैं और सरकार को ऐसा लगता है या फिर सुरक्षा एजेंसियों को ऐसा लगता है कि ये अपनी ओरिजिनल लोकेशन को छुपा देते हैं। मैस्करेडिंग टेक्निक्स के माध्यम से ये उस सर्वर को छुपा लेते हैं जहां से ये हमले शुरू होते हैं। और इसीलिए आप देखेंगे कि कोई हमला अल्जीरिया से हो रहा है, कोई ब्राजील से हो रहा है, जबकि इन देशों से भारत की कोई ऐसी खास दुश्मनी या फिर मतलब कोई दुश्मनी नहीं है। जैसे जैसे तकनीक बढ़ती जा रही है वैसे वैसे न केवल फिजिकल सुरक्षा देश की, फिजिकल डिफेंस, बल्कि साइबर स्पेस में डिफेंस भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया बन गया है देश की सुरक्षा के लिए। अगर आपको राष्ट्र को बचाना है तो न केवल फिजिकल बॉर्डर्स बल्कि साइबर बॉर्डर्स को भी सुरक्षित करना जरूरी है। लेकिन भारत बदलती दुनिया में fast evolving cyber space threat के सामने इतनी तेजी से उसका मुकाबला नहीं कर पा रहा है। भारत क्या दुनिया की ज़्यादातर सरकारें साइबर हमलों के सामने नाकाम सी नज़र आती हैं, चाहे वो यूएसए हो, चाहे वो यूके हो या अन्य वेस्टर्न डेमोक्रेसीज, सभी में बड़े-बड़े साइबर हमले होते रहते हैं। आपने कुछ समय पहले सुना होगा कि यूएस में एक ऑयल पाइपलाइन के सिस्टम्स को हैक कर लिया गया था और वहां पर उन्होंने बहुत बड़ी रैंसम भी चुकाई थी बिटकॉइन के माध्यम से। तो ये बताता है कि 2021 में भी दुनिया भर की सरकारें साइबर हमलों के लिए अभी तक तैयार नहीं है। और इसका अभी जो लेटेस्ट एक एग्जांपल है वो ये है कि पेगासस सॉफ्टवेयर, जिसके बारे में मैंने एक लेक्चर भी बनाया था, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं डिटेल में जानने के लिए इसके बारे में। पेगासस वाला पूरा जो इंसिडेंस है ये हमें बताता है कि किसी पर जासूसी करने की जो टेक्नोलॉजी है वो कितनी तेजी से आगे बढ़ चुकी है और वो ना केवल कंप्यूटर्स बल्कि मोबाइल्स का भी इस्तेमाल करते हुए सरकारों को, सरकार के अधीन काम करने वाले लोगों को, सबको सर्वेल कर सकती है या फिर उनकी जासूसी कर सकती है। और अभी तक दुनिया में ज़्यादातर देश उसको रोकने के लिए कोई प्रॉपर कानून नहीं बना पाए हैं, कोई लीगल या पॉलिटिकल फ्रेमवर्क नहीं है कि इन टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल कैसे किया जाए। फॉर एग्जाम्पल, इसराइल में डिफेंस मिनिस्ट्री ये तय करती है कि पेगासस किस देश को बेचा जाएगा, लेकिन उसके लिए कोई स्टैंडर्ड पॉलिसी नहीं है। उनका मन होगा उस देश को दे देंगे, उनका मन होगा उस देश को नहीं देंगे, लेकिन उसके लिए कोई स्टैंडर्ड पॉलिसी नहीं है। तो अब ये जो पूरा पेगासस वाला मामला सामने आया है, तो रिसेंटली हमने देखा कि इसराइल की अथॉरिटीज ने एनएसए को, एनएसओ के ऑफिसेज पर रेड करी। तो हो सकता है कि आने वाले कुछ सालों में इसराइल इसके लिए एक प्रॉपर पॉलिसी फ्रेमवर्क तैयार करे। हो सकता है कि भारत, यूके या अन्य यूएसए जैसे देश भी सर्वेलेंस को लेकर और सख्त नियम कानून बनाए, पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाए। तो ये सब आने वाले कुछ सालों में हमें देखने को मिलेगा। अब अगर फिलहाल की हम बात करें साइबर स्पेस पावर के रूप में सबसे ताकतवर देश कौन सा है, तो वो है यूएसए। अगर किसी देश के पास ये काबिलियत है कि वो साइबर अटैक्स कर सकता है किसी भी देश पर, तो वो यूएसए के पास सबसे बड़ी पावर है। हालांकि चाइना इस मामले में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और कुछ महीनों में या कुछ सालों में शायद यूएसए से भी आगे बढ़ जाएगा सिविल और मिलिट्री दोनों प्रकार के साइबर सुरक्षा के मामलों में, लेकिन अभी के लिए तो यूएसए नंबर वन पर है। भारत, जापान, ईरान जैसे कई देश अभी भी साइबर सुरक्षा के मामलों में बहुत कमजोर हैं, लेकिन अब भारत बड़े स्तर पर प्लानिंग कर रहा है कि साइबर सुरक्षा वाले क्षेत्र में काम किया जाए, नए कानून लाए जाए, नया फ्रेमवर्क तैयार किया जाए। Cyber security कितनी इंपॉर्टेंट हो चली है वो आप इस बात से समझ सकते हैं कि जो बाइडन और व्लादिमीर पुतिन की जो पहली मुलाकात हुई है उसी में उन्होंने साइबर वॉरफेयर के ऊपर काफी देर चर्चा करी और ये भी डिसाइड किया कि दोनों देश आपस में कंसल्ट करेंगे Cyber Security को लेकर। दुनिया की सरकारें सोशल मीडिया के माध्यम से साइबर स्पेस में कितना एक्टिव रहना चाह रही हैं उसका अभी रिसेंट एक उदाहरण वियतनाम से पता चलता है। वियतनाम की सरकार और टू बी स्पेसिफिक वहां की जो आर्मी है वो एक अलग सेल चलाती है फोर्स 47 नाम से। तो ये फोर्स 47 यूनिट जो है इसके सैनिक आम सैनिक नहीं है बल्कि ये साइबर वॉरियर्स हैं। इन्होंने देश के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि फेसबुक एटसेट्रा पे बहुत सारे ग्रुप्स बना रखे हैं जहां पर pro government statements, pro government post, articles, videos ये सभी चलाए जाते हैं, इनको पब्लिश किया जाता है और इसके माध्यम से ये साइबर स्पेस को प्रो गवर्नमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो कई सारे बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर्स जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स वियतनाम में हैं वो सभी प्रो गवर्नमेंट अप्रोच रखते हैं और वो एक्चुअली में इन्फ्लुएंसर्स है भी नहीं, वो सभी सोल्जर्स हैं जो बाहर से एक दिखावा कर रहे हैं कि हम इन्फ्लुएंसर हैं। पिछले महीने चाइना ने भी अपने साइबर सुरक्षा कानून में एक छोटा सा बदलाव किया था जो काफी इंटरेस्टिंग है। अगर चाइना में कोई भी Cyber Security एक्सपर्ट को या कोई भी नॉर्मल व्यक्ति जिसको थोड़ा बहुत आइडिया है साइबर सुरक्षा का, उसे अगर कोई सरकारी नेटवर्क में गड़बड़ पता चलती है, कोई लूप होल पता चलता है जिसके माध्यम से सरकारी वेबसाइट को अटैक किया जा सकता है, यानी कि चाइनीज गवर्नमेंट की वेबसाइट को अगर खतरा है और वो आम नागरिक पता कर लेता है तो उसको वो सरकार को बताना जरूरी है। अब आमतौर पर क्या होता है कि ऐसे बाउंटी प्रोग्राम्स कंपनीज चलाती हैं, जैसे कि गूगल जैसी कंपनी एक बहुत बड़ा बाउंटी प्रोग्राम चलाती है। अगर आप गूगल में कोई लूप होल निकाल लें जिससे गूगल की वेबसाइट्स असुरक्षित पता चल जाती हैं, तो आप अगर वो गूगल को बताओगे तो गूगल आपको बहुत पैसा देता है, फेसबुक वगैरह सभी देते हैं, मतलब सभी कंपनीज इस तरह के बाउंटी प्रोग्राम चलाती हैं। चाइना की गवर्नमेंट ने इसको उल्टा कर दिया है कि आप ऐसा कोई भी अगर लूप होल आपको मिलता है गवर्नमेंट की वेबसाइट्स में या कंप्यूटर नेटवर्क्स में देश के, तो वो आप थर्ड पार्टीज को जैसे कि गूगल, फेसबुक, किसी को भी नहीं बेच सकते। ठीक है, थर्ड पार्टी में सभी आ गए, आप उससे पैसा नहीं कमा सकते, आपको वो जानकारी सरकार को देनी जरूरी है। और नहीं दोगे तो आप जानते ही हैं कि चाइना में क्या होता है, जेल में डाल दिया जाता है, ना अपील ना वकील ना दलील, आप जेल में रहेंगे बहुत महीनों बहुत सालों तक। तो ये Cyber Security के कुछ लेटेस्ट ट्रेंड्स थे। जैसे ही डिटेल पॉलिसी आती है सामने उस पर मैं एक लेक्चर लेकर आऊंगा। तो इसी के साथ आज का ये हम लेक्चर समाप्त करेंगे। अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आने वाले एक मिनट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। UPSC एग्जाम के बेस्ट टीचर्स, बेस्ट एजुकेटर्स अब Unacademy ऐप पर पढ़ाते हैं, चाहे वो ऑफलाइन के टीचर्स हों, ऑनलाइन के टीचर्स हों, जिनसे पढ़ने के लिए आप कभी सोचते थे कि दिल्ली जाएंगे, इलाहाबाद जाएंगे, ऐसे शहरों में, वो सभी टीचर्स अब Unacademy पर पढ़ा रहे हैं। तो आपको उनसे पढ़ने के लिए कुछ नहीं करना, Unacademy ऐप डाउनलोड करके यहाँ पर बहुत सारी फ्री क्लासेस होती हैं, उनको देखना है, स्पेशल क्लासेस इन्हें हम कहते हैं, इन्हें मिस मत कीजिए। लेकिन अगर आप एक टाइम टेबल के साथ, स्ट्रक्चर के साथ कोर्स को कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और Unacademy सब्सक्रिप्शन में ना केवल क्लासेस होती हैं बल्कि आपको टेस्ट सीरीज भी मिलती है। तो प्रीलिम्स, मेंस की क्लासेस, दोनों की टेस्ट सीरीज, ऑप्शनल की क्लासेस, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज, प्रिंटेड किताबें, ये सब कुछ आपको बहुत ही कम प्राइस में मिलता है, लेस देन फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। तो ये जो हमारा कॉम्बो सब्सक्रिप्शन का ऑफर है, this will be ongoing till fifteenth eighteenth August, और इसमें आपको कई सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, जैसे कि कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में ऑप्शनल जीएस दोनों की तैयारी, दोनों के क्लासेस का आपको मटेरियल सब कुछ मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज आपको अभी फ्री मिल जाएगी। और याद रखिए कि प्लस और आइकॉनिक दो तरह के कोर्स होते हैं। आइकॉनिक में आपको मेंटोर्स गाइड करते हैं, आप नॉर्मली कोई भी कोर्स लें, उस पर अगर आप महिपाल कोड यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पर भी आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा जब अगर आप महिपाल कोड यूज़ करते हैं तो। This price will be after the entire discount. Optional के कोर्सेज भी यहाँ पर अवेलेबल हैं। ऑप्शनल के बहुत सारे नए कोर्सेज अब लॉन्च हो रहे हैं सितंबर अक्टूबर में, so do check them out. और ये सभी कोर्स ई एम आई ऑप्शन पर अवेलेबल हैं। प्रिंटेड किताबें आपको यहाँ फ्री मिलेंगी और नए बैचेस हर हफ्ते बनते रहते हैं, तो इनको आप ज्वाइन कर लीजिए जैसे ही सब्सक्रिप्शन लेते हैं। तो जैसे अ, Hindi, English, one year, two year batches, इस तरह से नए बैचेस बनते हैं। नाइनटीन्थ अगस्त से मेरा Medieval History का कोर्स शुरू होने वाला है। उन्नीस अगस्त से Medieval History हम पढ़ेंगे। ये फिनिक्स बैच का पार्ट है। बारह घंटे में पूरी Medieval History कवर करवा दी जाएगी। और तमिल के बैचेस भी अब स्टार्ट हो चुके हैं, do check them out अगर आप तमिल में तैयारी करना चाहते हैं। तीन फ्री टेस्ट सीरीज हैं हमारी, इनको आप डेली, अ, प्रैक्टिस करो तो अब आप कॉम्बैट में अच्छा स्कोर लेकर आ सकेंगे और उसमें आपको बहुत सारे एक्साइटिंग गिफ्ट्स हैं जीतने के लिए। और बाकी scholarships तो हैं ही, स्कॉलरशिप जीतने का टारगेट रखो, गिफ्ट तो अपने आप आ जाएंगे जीवन में। स्कॉलरशिप जीतोगे तो आपका करियर संवर जाएगा। कहीं पर भी इनवाइट या अनलॉक कोड मांगा जाता है, just use this code to enroll. Thank you very much, have a great day.